V-Guard presents कौन जीत रहा है, को powered by Sensodyne and Vimal. बोलो जुबां केसरी।
Imran Masood जी इस वक्त हमारे साथ हैं। इमरान जी, जिस आकाश आनंद को बहन जी ने पूरी तरह से प्लान किया, नगीना में उनको ब्रांडिंग, ब्रांड की ब्रांडिंग की गई, अब मायावती कह रही हैं कि वो मैच्योर नहीं हो पाए हैं और उनको पदमुक्त कर दिया।
मुझे लगता है कि आकाश ने पहली बार कोई मैच्योरिटी की बात की। भारतीय जनता शब्दों का हो सकता है कि इस्तेमाल गलत हो गया हो, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जिस प्रकार से खुल करके संविधान के विरोध के अंदर बोलने का काम कर रही है, जिस प्रकार से उसके नेता लगातार संविधान को बदलने की बातें कर रहे हैं, तो कोई भी व्यक्ति हो देश का, उसका खून खौलता है। लेकिन बाबा साहेब के अम्बेड बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के संविधान को अगर कोई छेड़ने का ज़रा सा भी प्रयत्न करता है तो ये ऐसा लगता है जैसे दलित के सीने में तीर मारने का काम कर दिया हो। तो उसके दिल में कहीं ना कहीं ये दर्द हुआ और उसके मुंह से कुछ निकला और उसने बोल दिया। और बहन जी का इस प्रकार का एक्शन और इस प्रकार का बोल करके एक पौधा जो अभी फल मतलब बड़ा भी नहीं हुआ, उसे पहले ही जड़ निकाल दी उसकी, कि पूर्ण पर भाई उनतीस साल की उसकी उम्र हो गई, उसने ऐसी तो कोई बात नहीं कि राजनीति में कई बार जबान फिसल जाती है, उधर उल्टे सीधे लफ्ज़ हो सकता है, लेकिन उसकी मंशा देखिए कि उसकी मंशा क्या थी। उसकी मंशा तो बिल्कुल क्लियर थी। और सरकार जिस प्रकार से चल रही है तो प्रहारी तो कर रही है सरकार, सरकार तो प्रहारी कर रही है, दलितों पर भी कर रही है, पिछड़ों पर भी कर रही है, नौजवानों पर भी कर रही है, किसानों पर भी कर रही है। तो प्रहार करने वाला कौन होता है? प्रहार करने वाला वही होता है जो उसने बोला है। तो वो तो प्रहार कर रही है। और बहन जी का इस प्रकार का एक्शन मुझे समझ में नहीं आया, मुझे दिखाई दे रहा है। और मैं तो बहुत पहले से समझ रहा था, चूंकि जब मैं पार्टी में था, कि बहन जी भारतीय जनता पार्टी के हाथों बंधक बन गई। बहन जी को बंधक बना लिया गया भारतीय जनता पार्टी के हाथ में। और बहन जी को भी बंधन मुक्त कराने के लिए ज़रूरी है कि गठबंधन जीत करके आना चाहिए, क्योंकि बहन जी तो बिल्कुल बंधक बन गई है। इस प्रकार का मेरी समझ से बाहर है।
जब आप बसपा में थे तब जब आपके ऊपर कार्रवाई थी, आपने कहा था कि मिशन मूवमेंट से भटक गई हैं, कहीं ना कहीं लग रहा था कि आकाश आनंद उस मिशन को बढ़ा रहे हैं, तो क्या लगता है आपको कहीं वो वजह तो नहीं है?
नहीं नहीं, आ, ये उनका इंटरनल मामला है, लेकिन आकाश आनंद को बढ़ाना ना बढ़ाना ये उनका इंटरनल मामला है। लेकिन एक प्रकार से आपने सबसे सर्वोच्च पद पे एक आदमी को बैठा करके एकदम ही ज़ीरो कर दिया हो और उसकी पूरी की पूरी व्यक्तित्व पर सवाल या निशान लगा दिया कि वो अपरिपक्व है। क्या बहन जी ने किस प्रकार के भाषण दे करके मूवमेंट को खड़ा किया? उन भाषणों पर गौर किया है कभी कि उन्होंने कैसे भाषण दे करके मूवमेंट को खड़ा किया था? जब आदमी राजनीति के अंदर होता है और नया नया लड़का आया था, मुझे उससे कोई वो नहीं है कि उससे मुझे आप उसे बढ़ाओ या ना बढ़ाओ, लेकिन मिशन मूवमेंट से भटक गई। सबसे बड़ी चोट इस वक्त संविधान के ऊपर हो रही है और आप संविधान विरोधी लोगों के साथ खड़े होकर के खुल के काम कर रहे हो। आप ऐसे कैंडिडेट उतार देते हो, मतलब कैंडिडेट सेकंड्स में चेंज हो रहे हैं कि जो कैंडिडेट भाजपा को फायदा पहुंचे आप उसको चुनाव लड़ाओगे।
जो कैंडिडेट भाजपा को फायदा दे उसको बहुजन समाज पार्टी टिकट दे देगी और एंड टाइम पर टिकट बदल देगी। तो बहुजन समाज पार्टी पूरी तरह से मिशन मूवमेंट से भटक गई और दलित को अब समझना चाहिए कि दलित का घर अब बहुजन नहीं है, दलित का घर अब कांग्रेस है, कांग्रेस के साथ चले।
तो कहीं ना कहीं एक बार फिर से Imran Masood ने वही बात दोहराई है कि जो बहुजन समाज पार्टी है वो कहीं ना कहीं अपने मिशन मूवमेंट से भटक गई है और शायद यही वजह है कि अब आकाश आनंद के ऊपर भी इस तरह की कार्रवाई जो है वो की गई है। TV9UP के लिए Saharanpur से विकास कपिल।